फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को 46 size bra cut blouse astar और fabric में कटिंग करके दिखाऊंगी पूरा स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आने वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचने के लिए। तो ब्लाउज में सबसे पहले कौन सा पार्ट काट करना है, हमेशा मैं बोलती हूँ बैक पार्ट पहले काट कर लेना है। तो यहाँ से भी देखिए बैक पार्ट काट करने के लिए मैं यहाँ पर देखिए अस्तर को इस तरीके से मैंने टू फुल करके पिसा लिया है। तो अभी देखिए ब्लाउज का लंबाई लेना है। तो ब्लाउज का लंबाई हमेशा आपका हाइट के अनुसार ही लेना है। जैसे कि ये 46 साइज है तो आप अपने हाइट के हिसाब से ही ब्लाउज का लंबाई लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा fabric के साथ यहाँ पर ब्लाउज का चौड़ा भी ले लिया है। तो अभी देखिए लंबाई लूँगी। लंबाई देखिए मैं यहाँ से ब्लाउज का तैयार रखूँगी 14.5 इंच, तो एक्स्ट्रा 1 इंच रखूँगी। तो टोटल मैं यहाँ से 15.5 इंच का ब्लाउज का लंबाई रखूँगी। तो एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पर 1 इंच तक ले लिया है। ये देखिए यहाँ तक तैयार होगा 14.5 इंच तक। उसके बाद लेना है शोल्डर। शोल्डर यहाँ पर देखिए जैसे कि ये ब्लाउज 46 साइज है तो मैं यहाँ से और हाफ इंच बढ़ाऊंगी। यहाँ से देखिए शोल्डर हम यहाँ से 6 इंच तक रखूँगी। तो अभी देखिए यहाँ से आर्म होल लूँगी। आर्म होल में यहाँ से 6 इंच का आर्म होल ही रखूँगी। आर्म होल हमेशा अपने आर्म होल के हिसाब से ही लेना है। तो यहाँ से मैं देखिए 6 इंच बराबर मिला लूँगी। तो यहाँ से देखिए इस तरीके से मिलाने के बाद अभी हम चेस्ट लूँगी। जैसे कि ये ब्लाउज 46 साइज है तो हम 46 को 4 से डिवाइड करूंगी। तो यहाँ पर देखिए 46 को 4 से डिवाइड करने से 11.5 इंच तक मिलता है और सिलाई के लिए एक्स्ट्रा मैं यहाँ से 1.5 इंच तक रखूंगी। आप अपने हिसाब से लेना है एक्स्ट्रा fabric. और यहाँ से देखिए कमर में हम चेस्ट से 1 इंच कम कर कर लूँगी। यहाँ से देखिए यहाँ से 1.5 इंच का शेप मिलाऊंगी, फिर इसको हम मिलाना है यहाँ से देखिए इस तरीके से। उसके बाद लेना है नेक लाइन। नेक लाइन देखिए आप डोरी लगाना है तो इसमें से 3 इंच 2.5 इंच इस तरीके से ले सकते हो। मैं यहाँ पर डोरी नहीं लगाऊंगी। तो यहाँ से देखिए 2 इंच का मैंने यहाँ से नेक लिया है। नेक डीप आप अपने पसंद के हिसाब से ही लेना है, कितना इंच तक रखना है। यहाँ से मैं देखिए 11 इंच का नेक डीप रखूँगी और यहाँ से 3 इंच, फिर यहाँ से इस तरीके से मिलाऊंगी। ये देखिए बैक पार्ट पूरा पूरी कंप्लीट है। तो चलिए हम इसको काट कर लूँगी।
देखिए फ्रंट पार्ट काट करने के लिए हमने फिर से अस्तर को टू फुल करके पिसा लिया है। अभी जो हम बैक पार्ट करता हुआ अस्तर को इसका ऊपर में रखूंगी। जैसे कि देखिए आर्महोल का साइड को मेरी साइड की तरफ से रखूंगी और ये देखिए नेक को जिस साइड में ओपन है उसी साइड की तरफ से रखूंगी। तो पहले देखिए मैं बैक पार्ट के हिसाब से निशाना लगा लूँगी इस तरीके से। फिर यहाँ से देखिए इस तरीके से मिलाने के बाद अभी हम फ्रंट नेक डीप लूँगी। यहाँ से फ्रंट नेक डीप अगर आपको ज़्यादा डीप चाहिए तो यहाँ से 7.5 इंच तक ले सकती है। मैं यहाँ पर देखिए 7 इंच का ही नेक डीप रखूँगी। तो अभी देखिए यहाँ से जैसे कि बैक साइड से हम फ्रंट साइड की तरफ से एक्स्ट्रा 2 इंच ज़्यादा लूँगी। अगर आपका चेस्ट ज़्यादा हैवी होने से यहाँ पर और हाफ इंच बढ़ाकर ले सकती है। तो ये देखिए इस तरीके से मिला लूँगी। मिलाने के बाद देखिए यहाँ पर 5.5 इंच में और एक निशाना लगाऊंगी। यहाँ से देखिए वहाँ से मैंने पाँच पॉइंट के लिए मेजरमेंट लूँगी। हमेशा की तरह 5.5 इंच का जहाँ से लिया है वहाँ से ही बस पॉइंट का मेजरमेंट लूँगी। तो अभी देखिए यहाँ से बस पॉइंट के लिए मेजरमेंट लूँगी। जैसे कि ये ब्लाउज 46 साइज है, मैं यहाँ से 6.5 इंच का बस पॉइंट का मेजरमेंट लूँगी। फिर देखिए यहाँ पर फ्रंट साइड का आर्म होल में यहाँ से इस तरीके से हाफ इंच तक यहाँ से मिलाऊंगी। अगर ये ब्लाउज पिंच कट होने से यहाँ से पौने एक इंच तक मिलाना है। Bra cut blouse में हाफ इंच मिलाना है, ठीक है। तो अभी देखिए हम कतरे के लिए मेजरमेंट लूँगी। जैसे कि हमारा ब्लाउज यहाँ पर 46 साइज है तो हम 46 को 10 से डिवाइड करूँगी। यहाँ से 10 से डिवाइड करने के बाद कितने इंच तक मिलता है, 4.6। जैसे कि 4 इंच से छः सूट ज़्यादा मिलता है। तो इस तरीके से मैंने डबल ले लिया है। तो अभी देखिए यहाँ से 1 इंच तक हम एक्स्ट्रा ले लिए सिलाई के लिए। तो ये देखिए, तो उसके बाद देखिए यहाँ से इसको हाफ कर लेना है, यहाँ से हाफ करना है। हाफ करने के बाद यहाँ से देखिए हम 1 इंच का ही उठाऊंगी, क्योंकि अगर आपको ज़्यादा शेप चाहिए तो यहाँ से देखिए आप 1.5 इंच का उठा सकती हो। फिर जहाँ से हाफ किया है वहाँ से मिलाना है इस तरीके से।
फिर यहाँ से देखिए और एक पॉइंट लेना है आर्महोल से। मैं यहाँ पर देखिए सेवन इंच तक रखूंगी और इसको इस तरीके से दिशा मिलाऊंगी। उसके बाद काट करना है युग पट्टी, जैसे कि फ्रंट साइड का कमर का बेल। तो इसको देखिए कैसे कटिंग करना है। तो यहाँ पर देखिए बैक पार्ट का कमर का सूरा में जितना इंच तक मिलता है उसी के हिसाब से रखूंगी। तो यहाँ पर देखिए ट्वेल्व इंच तक मिला है, तो मैं यहाँ से ट्वेल्व इंच का चौड़ा रखूंगी। तो मैं यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ज़्यादा रखकर काट करूँगी। यहाँ से देखिए एट इंच का लगभग लिया है और यहाँ से देखिए सिक्स इंच तक रखूँगी मिडल से, और साइड से देखिए सेवन इंच तक रखूँगी। यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा योग पट्टी के लिए पट्टी काट नहीं करूँगी, एक ही साथ में मैंने काट कर लिया है। उसके बाद देखिए यहाँ से और एक कतरी का पार्ट को काट करूँगी, इसको मैं अलग करके काट करूँगी। देखिए इसमें जितने इंच तक लंबाई में आता है उसी के हिसाब से ही रखूँगी। ये देखिए यहाँ से उसी के हिसाब से लूँगी। यहाँ से देखिए टेन पॉइंट फाइव इंच तक मिलता है। इस तरीके से मिलाना है। देखिए यहाँ से फोर पॉइंट फाइव इंच और यहाँ से फाइव इंच और यहाँ से टू पॉइंट फाइव इंच इस तरीके से मिला दूंगी। देखिए मैंने यहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा एक्स्ट्रा फैब्रिक लेकर काट किया है, क्योंकि दोनों कातरी के पार्ट को एक ही साथ मेजरमेंट नहीं ले पाया। तो इसमें से मैं थोड़ा बड़ा साइज रखकर काट करूँगी। एक्स्ट्रा फैब्रिक सिलाई करने के बाद जो भी होगा हम इसको काट कर लूँगी।
फिर यहाँ से कमर पट्टी काट कर लूँगी। कमर पट्टी काट करने के बाद हम fabric पे काट करूँगी। मेरे पास स्लीव कटिंग करने के लिए अस्तर कम है तो इसमें मैं 75 सेंटीमीटर अस्तर लिया है। 46 साइज ब्लाउज में 80 सेंटीमीटर अस्तर चाहिए, तो बाद में मैं स्लीव के लिए एक्स्ट्रा अस्तर काट कर लूँगी। तो अभी देखिए fabric में देखिए यहाँ से इस तरीके से पिछा कर काट कर लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से fabric में अस्तर लगाकर काट कर लिया है और ये लेस को हम अलग से लगाऊंगी। इसको पहले हम यहाँ से काट कर लूँगी।
फिर यहाँ से स्लीव काट करूँगी। तो इसमें देखिए फैब्रिक कम है, साइड से इसको थोड़ा जॉइन करना होगा। तो अभी देखिए इसको पहले इस तरीके से हम वैसे ही काट कर लूँगी। जॉइन करने के बाद फिर से इसको मेजरमेंट लेकर हम काट कर लूँगी। वैसे भी हम अस्तर पे भी स्लीव काट नहीं किया है। तो ये देखिए इस फैब्रिक को हम इस साइड की तरफ से ज्वाइन करूँगी। यहाँ पर देखिए 46 size bra cut blouse cutting पूरा पूरी कंप्लीट है। इसका स्टिचिंग का वीडियो मैं अगला वीडियो में करके दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचने के लिए। Thank you.